वीकेंड का वार था, मोटू बिटिया की कट रही है सैलरी क्योंकि उसकी स्क्रिप्ट जो है वो हो नहीं रही है पास, और यहाँ पर बाजी मार ले गई हैं आंटी महारानी। जी बिल्कुल, उसके लिए सब कुछ, लेकिन मोटू बिटिया तुम्हारे लिए सिर्फ चिकी जब तक के लिए, जब तक तुम्हारी स्क्रिप्ट जो है वो पास नहीं हो जाती। Hello friends, welcome to my channel Dimple vlogs. तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना, वेरी गुड। तो जी सबसे पहले तो आप लोग लाइक कर दो, ठीक है जी। तो आज मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि थोड़ा सा भूचाल आ चुका है, थोड़ी सी परेशानी हो गई है कुछ लोगों को जो कि आईडी बदल के आ रहे हैं मेरे मतलब कमेंट सेक्शन में। तो चलिए कोई बात नहीं, सबका welcome करना चाहिए हमें तो, लेकिन आप बिना वीडियो देख के कुछ भी बोलोगे तो वो चीज़ जो है वो ना मैं ना मेरी वाईटी फैमिली वो चीज़ जो है वो डाइजेस्ट नहीं होगी, ना ही की जाएगी, ठीक है। तो मैंने ऐसा ही कुछ कल जो है कम्युनिटी पर भी शेयर किया आप लोगों के साथ, अपने पॉइंट ऑफ व्यू के साथ जो है मैं आती हूँ वीडियोस लेकर, और बाकी जो पॉइंट ऑफ व्यू है या सजेशन है वो होती है मेरी वाईटी फैमिली की ओर से, ठीक है जी। तो बाकी जो कुछ होता है वो होती है सजेशन होती है, यहाँ पर पॉइंट ऑफ व्यू रखा जाता है या फिर Reaction देते हैं हम लोग अपनी वाईटी फैमिली के साथ मिलजुल कर, ठीक है जी। कुछ लोगों को वो बातें अच्छी लगती हैं और लेकिन दो परसेंट लोगों को वो बातें बुरी भी लग सकती हैं, बिल्कुल लग सकती हैं। सबका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, सबका अपना नज़रिया है। अब उनका नज़रिया जो है अग्रेसिव वाला होगा तो उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं। देखिए, समोसा मोमोज के कहने पर भी कुछ लोगों को इतना गुस्सा आ गया कि अब क्या ही बताएं। तो मुझे कमेंट आए तो ये होता है ना, वीडियो मैंने जैसा कि अपलोड कर दी उसके बाद कई बार मैं ध्यान नहीं दे पाती हूँ, तो दो तीन घंटे बाद मैं थोड़ा ध्यान से देख पाती हूँ। तो उसके बाद जो है मैं कमेंट सेक्शन जो है रीड करती हूँ। तो कमेंट्स जो है मैं बिल्कुल आ, सबके रीड करती हूँ, सब पर मेरी नज़र है, ठीक है जी। क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स और आप लोगों के लाइक he जो हैं वो मुझे मोटिवेट करते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ यहाँ पर कि जैसा कि मेरे को जो झूठी है उसका नाम हम लोगों ने नहीं, मैंने नहीं, मेरी वाईटी फैमिली ने रखा है। मैंने तो पहाड़ों की रानी खूबसूरत रखा, वो मुझे हमेशा से खूबसूरत ही नज़र आई है। लेकिन उसकी खूबसूरती के पीछे के जो राज हैं, जो किस्से हैं, वो क्या थे, वो मेरी आप पिछली वीडियो को, जो प्रीवियस वीडियो है वो आप लोग देख सकते हो कि कैसे क्या हुआ था, क्यों ऐसा नाम रखा गया। तो ये बातें होती हैं कि जो बातें अपनी बोल जाते हैं उन्हीं बातों को फिर इनका भूल जाना, ठीक है। तो वही बातें मैं आप लोगों के सामने लेके आती हूँ और उन लोगों को थोड़ा याद भी कराती हूँ कि उस टाइम पे तो आपने ये कहा था, अब वो चीज़ सच थी या फिर ये चीज़ सच है, जब वो लाइव अच्छी थी या फिर ये लाइव अच्छी है, या फिर मतलब बहुत सारी बातें हैं, ठीक है। ऐसा ही आ, कल की जर्नी जो है आप लोगों के साथ, वाईटी जर्नी जो इन्होंने शेयर करी है वो हम लोगों के साथ है ना, वो बातें मैंने देखी हैं, सुनी हैं, लेकिन वो बातें जो हैं वो अपना कितना कहें सेवेंटी परसेंट तक सच नहीं थी। जहाँ फिर ये सच है तो वो वाली सच नहीं थी जो आपने पहले शेयर किया, ठीक है। ऐसा ही लव मैरिज के टाइम पर हुआ था कि लव मैरिज की वो वाली स्टोरी सही है, जहाँ फिर बीच में जो रिसेंटली कुछ टाइम पहले आपने शेयर की थी वो सही है। मतलब अपनी ही बातें कह के खुद ही भूल जाना और फिर ब्लेम करना दूसरों को कि इज्जत से रहो, इज्जत से कमाओ, मेहनत से खाओ, है ना। ये बातें जो हैं वो किताबी तो नहीं है, एक्सपीरियंस से ही आती हैं और इनको बहुत ज़्यादा, बहुत ढेर सारा एक्सपीरियंस हो चुका है। लेकिन ये मतलब बताना चाहती हूँ यहाँ पर मैं कि देखिए, एक मुकाम जब कोई हासिल कर जाता है तो उस मुकाम को मेंटेन रखना, ठीक है, एक रुतबा होता है, एक आपकी पहचान बनती है, उस रुतबे को, उस पहचान को मेंटेन रखना वो आपके अपने हाथ में है। इंसान है, गलतियां कभी ना कभी कहीं ना कहीं हो ही जाती हैं, उन गलतियों को मान लेने में ही भलाई है, उससे कोई छोटा या बड़ा नहीं हो जाता। लेकिन अपने बड़ों की गलतियां गिनवाना, अपने बड़ों को Exposed करना, Exposed कैसे करना मैं बताती हूँ यहाँ पर कि जैसे कि मम्मी को चेंज करते हुए दिखा देना, जैसे कि मम्मी कैसे भी उल्टी सीधी सोई हुई है, सोए इंसान को थोड़ा ना पता वो कैसे सो रहा है ना, कैसे भी सोई हुई है, मतलब किसी के घर जाके, चाहे वो छोटी बेटी के घर जाकर, तो उनको दिखा देना वैसे ही कि देखो कैसे मम्मी फैल के सो जाते हैं, मतलब ऐसे बोलना। फिर उसके बाद उन्हीं के पद चिन्हों पर चलते हुए छोटे बच्चे भी अपने ही बड़ों को Exposed करते हैं, अपने ही बड़ों की इंसल्ट करते हैं सोशल मीडिया पर। तो ये जो मुकाम आपने एक वो हासिल कर लिया था जिससे आपकी पहचान बनी, जिससे आपकी रिस्पेक्ट हुई, लोग आपको जानने लग गए कि देखिए एक छोटे से गांव से निकल कर आए कुछ इंसान, आ, कुछ नहीं एक दो इंसान ही, और ये मुकाम हासिल कर लिया। तो ये तो किस्मत पलटी थी तो बहुत कुछ मिल गया, लेकिन किस्मत पलटी तो जाते हुए भी टाइम नहीं लगता। लेकिन हमेशा आपका वो एक मुकाम हासिल कर जाना, लेकिन उसको मेंटेन ना कर पाना, उस चीज़ को फॉलो करें आप ही के खुद के छोटे भाई बहन, ठीक है। और एक तरफ आप एहसान जताती हो, एक तरफ आप जो है एहसान मैं कहती हूँ कि नहीं आप पे कोई एहसान नहीं है। तो मैं बताना चाहती हूँ कि मैं आपकी लाइफ को और आपके साथ अपने को रिलेट करती थी। आप हमेशा कहते हो कि अगर कोई मेरी लाइफ जो है उसके साथ कोई रिलेट करता है, तो मैं यहाँ पर बताना चाहती हूँ जी बिल्कुल मैं रिलेट करती थी। एक घर में बड़ा बच्चा होता है ना, कि एक जो बड़ा बच्चा होता है अगर वो कुछ अच्छा करता है तो उसको देख के फॉलो करते हैं उसी के खुद के छोटे भाई बहन। लेकिन अगर वो बच्चा कुछ गलतियां करता है, बड़ा बच्चा, तो छोटे बच्चे ले लेते हैं उससे सीख, वो वैसा नहीं करना चाहते हैं ना। लेकिन आप जो एक मैसेज दे रहे हो सोसाइटी में इस टाइम पे, वो ये है कि जैसे कि छोटे भाई बहनों का आगे निकल जाना, चाहे वो व्यूज़ के मामले में है, चाहे वो किसी चीज़ और के भी मामले में है, चाहे हस्बैंड वाइफ का मिलके काम करना हो एक ही लाइन में, समझ रहे हो, एक ही लाइन में दोनों है ना, वो पुत्तन भी और नन्नू भी एक ही लाइन में है, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं आपको परेशान कर रही हैं, जेलस फील हो रही है आपको। अब आप यहाँ पर कहोगे नहीं ऐसा कुछ नहीं है, जेलस नहीं है, है ना, तो वो वो चीज़ जो है वो मानने में नहीं आएगी, क्योंकि खुद का ही आपका एक रोल प्ले किया हुआ, इतनी सी बात को इतना बनाया हुआ, वो सबको पता है, ठीक है। तो ऐसी ही बहुत सारी बातें हैं जो आप खुद ही कहते हो, फिर उसके बाद आप भूल जाते हो। यहाँ पर मैं उन लोगों को भी बताना चाहती हूँ कि हम लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बोलते हैं, जो दिखाया जाता है उसको लेके बोलते हैं। ओके जी, हम लोग कोई इधर उधर से अध कचरी जो बातें हैं वो इकट्ठी नहीं करते हैं। और कहीं ना कहीं कुछ लोगों का ये कहना मुझे कि आप जो है नन्नू की बहन हो, आप नन्नू की सिस्टर हो, तो मैं कहती हूँ जी बिल्कुल मैं सिस्टर हूँ उसकी, तो उसमें कोई गलत भी नहीं है। देखिए, कभी एक गांव में दो आ, आ, लोग निकलते हैं, कहीं सिटी में जाते हैं, तो कहा जाता है भाई बहन है, है ना, वो जी हमारे गांव का लड़का है जो हमारा भाई है। अब मैं बड़ी हूँ उससे बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो आप समझ सकते हो कि वो भी जलंधर से है, मैं भी जलंधर से हूँ, तो कहीं ना कहीं लोगों को शायद इसलिए भी लगता है कि मैं उसकी सिस्टर हूँ, तो चलिए मान लेती हूँ मैं सिस्टर हूँ। लेकिन कहीं ना कहीं जब मैं यहाँ पर अपने वीडियोस में आती हूँ, बोलती हूँ, तो पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ साथ दूसरी बात है कि तो ये चीज़ें जो है ना वो रानी भी समझती है इस बात को कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सच बोला जाता है, ठीक है जी। हम लोग चाहते हैं कि हमारी वीडियो से कुछ ना कुछ तो सीखने को मिले दूसरों को, और बहुत सारे लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिला है। जिनको रेसिपी सीखनी है तो बहुत सारी रेसिपी हैं जो कि हर घर में ना अलग बनती है, है ना जी। बेशक सेम रेसिपी होगी लेकिन कुछ ना कुछ तो उसमें डिफरेंट होगा, बिल्कुल। तो ऐसे ही बहुत कुछ डिफरेंट रेसिपीज़ भी हैं जो मैंने भी शेयर की हैं। तो मैं यही बताना चाहती थी कि सोसाइटी को जो आप एक मैसेज कन्वे कर रहे हो, पहले तो आपके व्यूअर्स को वो चीज़ समझनी चाहिए, वो चीज़ समझनी चाहिए। जैसा कि कुछ न्यूज़ चैनल जो हैं, आपको पता है अगर कोई इस टाइम पे न्यूज़ वायरल हो रही है, अगर वो चीज़ वायरल हो रही है तो सब न्यूज़ चैनल पर सेम वही न्यूज़ चलेगी, लेकिन वहाँ के जो एंकर होते हैं, न्यूज़ रीडर होते हैं, उनका बोलने का लहजा जो होता है, बोलने का, बात करने का जो तरीका होता है वो अलग-अलग होता है। किसी का इतना अच्छा होता है कि वो रैंक कर जाता है, ठीक है, जिनका अच्छा नहीं होता है वो चैनल बदल लेते हैं रिमोट से, ठीक है।
लेकिन वहाँ पर आप अपने घर में ही बैठकर जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करके आप लोग बोल सकते हो या फिर उनकी साइट पर जाके लिख सकते हो, लेकिन वहाँ पर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलती कि आप कमेंट सेक्शन में उनके लिख दो कि आपको न्यूज़ पढ़नी नहीं आती है या फिर आप गलत न्यूज़ दे रहे हो, है ना। लेकिन हमारे इस यूट्यूब पर हम लोगों को ये चीज़ मिली हुई है कि हमारे वीडियोस में आप कमेंट करके हमें बता सकते हो, अपनी सजेशन दे सकते हो। तो मैं अपनी वाईटी फैमिली के साथ बहुत अच्छे से दिल से जुड़ी हुई हूँ, ठीक है। लेकिन मेरे पास अपना दिमाग भी है, ठीक है। वो चीज़ें मैं समझती हूँ कि कौन सी बात मुझे कब कहाँ कैसे बोलनी चाहिए। ज़रूरी नहीं हमेशा मैं सही हूँ, गलत भी होंगी तो मुझे टोकने वाले बहुत सारे हैं। लेकिन इनके जो स्पून है वो आ जाते हैं, उनको वो चीज़ें नहीं पता, उनको नहीं समझ में आती। हंसी मजाक वाली बातें भी, जैसे कल मैंने समोसे मोमोज केक के लिए मैंने बोल दिया, मैंने कम्युनिटी पर भी तो शेयर मैंने कम्युनिटी पर भी तो शेयर किया है, मैंने चाय के लिए बोल दिया, तो उसके लिए भी उनका कहना है कि आपको ऐसे नहीं बोलना चाहिए। मुझे क्या नहीं बोलना चाहिए पहले तो मुझे यही बताओ आप, ठीक है। और वैसे भी मैं आप लोगों को थोड़ा साइड में ही रख के चलती हूँ, क्योंकि मेरे लिए मेरी अपनी फैमिली है वो सबसे पहले है, यानी कि मेरी वाईटी फैमिली। ओके जी। तो ये चीज़ें हैं कि अब मैं यहाँ पर बताना चाहती हूँ कि एक का मुझे कमेंट आया कि देखिए कि भाई का जो प्यार है वो जी वै, वैसे तो सौ केक वार के वो फेंक दे, इतना भाई का प्यार है, लेकिन मैं अपने यहाँ पर पुत्तन, हमारी जो प्यारी पुत्तन है, मैं उसके बरखिलाफ बिल्कुल भी नहीं सुन सकती, ठीक है। मैं यहाँ पर यह बताना चाहती हूँ कि जब पुत्तन सरप्राइज देती तो मतलब उसका वो प्यार नहीं होता। जब पुत्तन सरप्राइज देती है उसका प्यार नहीं होता। जब पुत्तन गिफ्ट देती है तो क्या उसका वो प्यार नहीं होता? क्योंकि वो भी तो ऐसी चीजें वार के फेंक सकती है सौ हजारों, है ना। लेकिन हमें ना सौ चाहिए ना हमें हजार चाहिए, हमें चाहिए पुत्तन की रिस्पेक्ट। क्योंकि पुत्तन ने जितनी अपने मायके वालों को रिस्पेक्ट दी है तो मायके वाले जो हैं सिर्फ अपने मुंह से ही उसको रिस्पेक्ट देते हैं। कभी प्यार दिखाएं, कुछ बना के दे दें, ठीक है, जहाँ फिर कभी ऐसे ही ऑर्डर करके अचानक से सरप्राइज कर दें उसको, है ना। अगर पता है किसी बच्चे का मन खराब है इस टाइम पे, वो अकेलापन है, उसको फील हो रहा है, ठीक है, तो इस वजह से हमें उसको सरप्राइज देना चाहिए, है ना, कुछ ना कुछ माहौल को हल्का करने के लिए। लेकिन जिस टाइम पर बत्ती का बर्थडे था या फिर जूठी का बर्थडे था, उस टाइम पर भी मेरी कम्युनिटी पहले आई थी। आज भी मेरी कम्युनिटी वहीं पे पोस्ट है, आप लोग जाकर देख सकते हो, जिसमें मैंने कहा था कि बत्ती के टाइम पे एक तीन तीन केक कट हुए थे, तो क्या जूठी के बर्थडे पर दो केक भी कट नहीं होंगे, ठीक है। तो आपको पता है सेकंड डे सबको पता है, ये मेरी वाईटी फैमिली को पता है। तो फिर मैं कहती हूँ कि सबसे बड़े बच्चे से माँ बाप को बहुत प्यार होता है, सबसे छोटे वाले बच्चे से भी सब माँ बाप को बहुत प्यार होता है। तो बीच के जो बच्चे होते हैं वो क्या फालतू होते हैं, उनसे प्यार नहीं होता? तो प्लीज़ ऐसा ना करें, है ना। हम अपनी पुत्तन को बहुत प्यार करते हैं, तो पुत्तन भी जो है कभी कभी उखड़ जाती है, बड़े गुस्से में आ जाती है, तो फिर ऐसी ऐसी वाली लाइव कर देती है, है ना। तो ये ऐसी कुछ बातें हैं। तो मेरा आज का वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी था। अभी मुझे पता है ढेरों कमेंट आ रहे होंगे, मैं आज बैठ के क्यों वीडियो बना रही हूँ। अरे मैंने भी कुछ चेंज सोचा कि बड़े खड़े हो के वीडियो बना ली मैंने, ठीक है। <laughs> एंकर तो नहीं है ना ही मेरा स्टूडियो है यहाँ पर, तो चलो कोई बात नहीं, आज आराम से बैठ कर बातचीत की जाए, ठीक है। तो ऐसी ही बातचीत आराम से करके बैठ के, यानी कि डीजेगंज वाले हो गए, नन्नूपुर वाले हो गए, सब लोग बैठ के भी कर सकते थे कि बातें जो है फैमिली की सोशल मीडिया पर ना आए। अब जब बातें आपकी जहाँ पर आ गई हैं तो लाखों लोगों ने आप लोगों को देखा है, तो वो आपकी पर्सनल बातें नहीं रह गई, वो बातें आपके घर की नहीं रह गई, ठीक है। वो आपकी बातें आपके घर की जब तक थी, मैं पहले भी बोल चुकी हूँ, जब तक वो आपके घर तक थी, ठीक है। सोशल मीडिया पर वीडियो बन के कैश नहीं हुई थी, तो अभी ये चीज़ें कैश हो चुकी हैं। तो यही सब चीज़ें हैं आप लोगों के सामने हैं। और मैं सबको ये चीज़ कहना चाहती हूँ लास्ट में कि देखिए, बंद मुट्ठी लाख की, खुली तो खाक की, है ना। तो जल्दी से अपने रिश्तों की पहचान करें, फिर से एक बार एक हो जाए, यही कोशिश है हमारी और हमारी वाईटी फैमिली की। जहाँ फिर आप एक ही हो, बस वो वीकेंड का वार जो है सैटरडे संडे वाला वही हो रहा है, तो वही सबके सामने आ रहा है कि हो सकता है इस वजह से बत्ती ने भी नहीं मंगवाया हो कि क्योंकि पुत्तन जो है नहीं थी अपने घर पर। जहाँ फिर ये लोग जो दिखा रहे हैं वो सही है, जहाँ फिर ये लोग एक सीख दे रहे हैं, एक मैसेज कन्वे कर रहे हैं सोसाइटी में दे रहे हैं कि देखिए कैसे आप इंसल्ट करवा के भी पैसा कमा सकते हो। पैसा कमाने के अलग अलग तरीके हैं। पैसा आप आ, कुछ रेसिपी बनाकर भी कमा सकते हो, ठीक है। आप रेसिपी बनाकर भी कमा सकते हो, आप इंसल्ट करके भी कमा सकते हो, आप झूठ बोल के भी कमा सकते हो। जहाँ फिर आप जो पिछली बातें थी आपने क्या बोली थी मुझे ये नहीं पता कि इस टाइम पर वाईटी को भी क्या हो गया कि उसने भी बोल दिया कि तीन साल पहले का जो भी था झूठ वो मैंने ला के तुम्हारे सामने रख दिया, अब जो है तुम खुद देख लो इसमें से तुम्हारे कितने टॉपिक निकल सकते हैं। तो वो चीज़ें जो है ना सामने आ रही हैं, ठीक है। आप भूल चुके हो, लेकिन जो पहले से आपके साथ जुड़े हैं वो नहीं भूले हुए, नहीं भूली हुई हूँ मैं भी, ठीक है। लेकिन अभी वाईटी जो है वो ही रिमाइंड करवा रहा है। अभी आप कुछ भी बोलें, कुछ भी देखें, कुछ भी समझें, लेकिन अभी जल्दी से मेरी वाईटी फैमिली मुझे कमेंट करके ये भी बता देगी कि, कि ये बात सही है, बंद मुट्ठी लाख की खुली तो खाक की, है ना। तो कोई किसी के लिए नहीं बोलता, कोई किसी को गलत नहीं बोलता, कोई किसी को सही नहीं बोलता, लेकिन इस टाइम पर जो दिख रहा है, जो हो रहा है, बस वो ही बोला जाता है, है ना जी। तो मिलती हूँ कल एक अच्छे से वीडियो के साथ। अपना ध्यान रखना, अपने अपनों का ध्यान रखना, क्योंकि आप हो तो हम हैं।